नमस्ते। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे राहु एंड Jupiter conjunction के ऊपर। देखिए दोस्तों, जो राहु और गुरु की युक्ति है ये एक काफ़ी इंटरेस्टिंग योग माना गया है और ज्योतिष शास्त्रों में इसको गुरु चंडाल योग बोला गया है। अब जो ये गुरु चंडाल योग बनता है, इसमें गुरु तो देवगुरु Jupiter हैं और जो चंडाल है वो राहु है। अब <clears throat> ये कॉम्बिनेशन इतना इंटरेस्टिंग क्यों माना गया है, उसकी एक वजह है। देखिए, जो गुरु है वो एक सात्विक ग्रह है और जैसे कि हम लोग जानते ही हैं वो धर्म को रिप्रेजेंट करता है कुंडली में। कालपुरुष की कुंडली में भी गुरु जो है वो नौवें स्थान का मालिक है, इसलिए वो धर्म को रिप्रेजेंट करता है। और जो राहु है वो तो हम सब लोग जानते हैं वो एक बहुत ही मटेरियलिस्टिक ग्रह है और हमेशा जो <clears throat> सेट पैटर्न्स हैं, जो एक डिफाइंड लॉज है, वो हमेशा उसके अगेंस्ट जाना चाहता है। तो इस वजह से जब भी गुरु और राहु की युक्ति होती है किसी भी चार्ट में, तो आप एक तरह से ये समझिए कि ये दोनों प्लैनेट्स जो हैं ये आपस में क्लैश कर रहे हैं, क्योंकि जो गुरु है वो एक सेट पैटर्न को, एक धर्म को फॉलो करना चाहता है। यहाँ पे धर्म से मेरा मतलब सिर्फ रिलीजन नहीं है, एक सेट प्रिंसिपल्स ऑफ लाइफ भी कह सकते हैं कि एक जो डिफाइंड लॉज हैं सोसाइटी के या प्रिंसिपल्स हैं उसको भी रिप्रेजेंट करता है धर्म। और <clears throat> जो राहु है वो हमेशा उसको तोड़ना चाहता है, तो इस वजह से ये एक तरह का क्लैश बन जाता है यहाँ पे। अब <clears throat> अगर ये दोनों कुंडली के अंदर बैठे हैं और इनके ऊपर मैलेफिक ग्रहों की दृष्टि आ जाए तो ये जो योग है ये ज़्यादा ख़राब हो जाएगा। और अगर इस केस में इनके साथ बेनिफिक प्लैनेट्स बैठे हों या बेनिफिक्स की दृष्टि आ जाए तो ये योग बैड इफेक्ट्स नहीं इतने देता। अब देखिए, जो सेट प्रैक्टिस में देखा है मैंने इस योग में, तो वो ये देखा है जनरली कि जिन लोगों की भी कुंडली में ये, ये योग होता है वो सोसाइटी के जो सेट पैटर्न्स हैं उसके हमेशा अगेंस्ट जाना चाहते हैं। मतलब वो एक अपना ही लॉ डिफाइन करते हैं और उसके हिसाब से चलना चाहते हैं। अगर हम सेट रिलीजन्स की बात करें, जैसे कि जो धर्म है फॉर एग्जांपल, जितने भी ये जिस भी धर्म में पैदा होंगे उसको मानने को तैयार नहीं होंगे कभी भी, हमेशा उसको क्वेश्चन करेंगे और उसके बाद अपनी ही डेफिनेशंस देंगे। जो भी सेट एस्टेब्लिश्ड रूल्स हैं या किसी भी रिलीजन के आप समझिए रिचुअल्स हैं, उसको ये लोग हमेशा क्वेश्चन करेंगे और उसको कभी नहीं मानेंगे। अगर इस कॉम्बिनेशन के ऊपर मैलेफिक एस्पेक्ट्स बढ़ जाएं या सॉरी मैलेफिक एस्पेक्ट्स हों, जैसे मैंने आपको पहले ही बताया, तो ये जो चीज़ है ये थोड़ी एक्सट्रीमिज्म में चली जाती है और जो भी इनकी डेफिनेशन है स्पिरिचुअलिटी को लेके वो अपनी ही होती है टोटली। और उसके उसको मतलब आप ये समझिए कि उस डेफिनेशन को ये सही प्रूव करने में किसी भी हद तक जा सकते हैं। अब इस कॉम्बिनेशन को बहुत डिफाइन किया गया है ऑलरेडी, इस पे बहुत वीडियोस हैं। और जो हमारे देश के फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे जवाहरलाल नेहरू, उनकी कुंडली में भी ये कॉम्बिनेशन था, लेकिन वहाँ पे ये कॉम्बिनेशन के ऊपर मार्स का एस्पेक्ट भी था, तो इस वजह से वो थोड़ा एक्सट्रीम केस ऑफ गुरु चंडाल योग था। तो अगर हम उनके बारे में बात करें तो उनकी जो अपब्रिंगिंग थी वो टोटली वेस्टर्न स्टाइल में की गई उनके घर के अंदर। उनको टोटली हिंदू जो भी उस टाइम पे रिचुअल्स थे, जो भी चीज़ें थी, उनसे दूर रखा गया और टोटली एक वेस्टर्न एनवायरनमेंट में उनको पाला गया, उनको एजुकेशन भी वेस्टर्न दी गई। इनफैक्ट अगर हम उनकी किताब डिस्कवरी ऑफ इंडिया देखेंगे तो उसमें उन्होंने खुद लिखा हुआ है कि उन्होंने इंडिया को बाद में डिस्कवर किया और अपनी स्पीचेस में <clears throat> और अपनी बुक्स में उन्होंने क्लियरली जो भी इंडियन रिचुअल्स थे, जो भी चीज़ें थी, उनको सुपरस्टिशन कह के उनका मजाक उड़ाया हुआ है। तो he was a totally non conformist, you can say that. तो ये जो चीज़ है ये क्लियर एक गुरु चंडाल योग का इफेक्ट है जो बहुत ही आप क्लियर देख सकते हैं। अब खाली ऐसा नहीं है कि ये आपको धर्म से दूर लेके जाता है। मैंने बहुत चार्ट्स में देखा है जहाँ पे गुरु चंडाल योग होता है, ऐसे लोग स्पिरिचुअलिटी में होते हैं, लेकिन वहाँ पे ये कहना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है कि ये जेन्युइन गुरुज हैं कि ये फ्रॉड्स हैं, बिकॉज गुरु चंडाल योग जो है ये अपने आप में एक तरह का आप ये समझिए कि आ, आ, जैसे आप लोग जानते ही हैं कि जो राहु है ये डिसीट का ग्रह है। आप जिनका भी राहु है, राहु जो है अपने आप में किसी को भी डिसीट देने की क्षमता रखता है, धोखा देने की क्षमता रखता है। तो जहाँ पे भी राहु का और गुरु का कॉम्बिनेशन है वहाँ पे ये थोड़ा सा हमारे को ध्यान देना चाहिए कि स्पिरिचुअलिटी के अंदर कहीं ये लोग अपने आप को ही तो धोखा नहीं दे रहे हैं, बिकॉज इनके अपने सेट प्रिंसिपल्स हैं लाइफ के, तो इनको ऐसा लगता है कि जो ये सोच रहे हैं या जो ये पढ़ा रहे हैं वो ही सही है। तो <clears throat> ये एक इस चीज़ में देखने वाली बात है।
अच्छा, अब आते हैं हम दूसरे पॉइंट के ऊपर। देखिए, जो गुरु है वो जैसे हमने बताया कि धर्म को रिप्रेजेंट करता है, तो इस तरह से वो पुत्र कारक भी है कुंडली में। तो जब भी गुरु की और राहु की युक्ति हो कुंडली में तो इसका इफेक्ट चिल्ड्रन के ऊपर हमेशा आता है। अब अगर एक सिंपल दोनों का कंजंक्शन है किसी चार्ट में तो उसका कोई ऐसा बैड इफेक्ट नहीं आएगा। उसका ये इफेक्ट हो सकता है, जो मैंने देखा भी है कि जो बच्चे होते हैं वो ज़्यादा मॉडर्न होते हैं या उनको जो अपब्रिंगिंग है बहुत मॉडर्न मिलती है घर में, और वो अपने जो रिचुअल्स हैं, जो अपनी फैमिली के आप समझिए एस्टेब्लिश्ड बिलीव्स हैं, उनसे बाहर निकल के मॉडर्न जो वैल्यूज़ हैं, जो आजकल आप ये कह लीजिए जो वेस्टर्न वैल्यूज़ हैं, उनको फॉलो करते हैं। तो मैं उसको बुरा नहीं कहूँगा बिकॉज दैट इज़ फाइन. उसमें आजकल ये चीज़ें कॉमन हो गई हैं कि आदमी अपनी फैमिली के बिलीफ से बाहर निकल के ज़्यादा सोचता है, क्योंकि ये ग्लोबल एनवायरनमेंट है, तो इसलिए उस चीज़ को मैं आ, बुरे वे में नहीं देखूंगा। हाँ, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ ज़रूर है देखने वाली कि इस कॉम्बिनेशन के ऊपर मैलेफिक्स का इफेक्ट नहीं होना चाहिए, बिकॉज अगर यहाँ पे मैलेफिक्स का इफेक्ट है तो हो सकता है कि एक तो अगर specially in case of male charts ऐसे लोगों के सन्स होने के चांसेस कम होते हैं, या होंगे भी तो बेटों से बनेगी नहीं। हाँ, बेटियों का जो केस मैंने देखा है जनरली गर्ल्स जिनकी गर्ल चाइल्ड होगा वहाँ पे प्रॉब्लम्स नहीं आती हैं ऐसी। और इसी कॉम्बिनेशन के ऊपर अगर आप बेनिफिक्स का एस्पेक्ट देखें यहाँ पे, या बेनिफिक्स के साथ प्लेस्ड हो ये कॉम्बिनेशन, तो उसके कोई खास बैड इफेक्ट्स आते मैंने देखे नहीं हैं। वहाँ ये कह सकते हैं हम उन केसेस के अंदर ये लोग जो हैं ये मॉडर्न वैल्यूज़ को भी बहुत अच्छे वे में यूज़ कर पाते हैं और उनको समझ पाते हैं। तो इसलिए ये पूरा अपने आप में इतना बुरा कॉम्बिनेशन नहीं है जैसे कि बताया गया है। हमारे को इस कॉम्बिनेशन को बहुत ध्यान से स्टडी करना चाहिए, देखना चाहिए कि किस राशि में बन रहा है। अगर ये जुपिटर के साइंस में हो, लाइक धनु में हो, मीन में हो या कर्क में हो, तो फिर उसके बैड इफेक्ट्स कम हो जाएंगे। सिमिलरली अगर राहु के एक्सपेक्टेड सॉरी राहु जहाँ पे ऊंच का होता है उन साइंस में प्लेस्ड हो ये, वहाँ पे भी इसके रिजल्ट खराब नहीं आएंगे। मेन चीज़ ये है कि ये मैलेफिक से एक्सपेक्टेड नहीं होना चाहिए। बाकी डिफरेंट हाउसेज में जिस तरह से प्लेस्ड है हम उसको भी देख सकते हैं। अब जैसे फॉर एग्जांपल मैं सारे हाउसेज तो खैर नहीं कवर करूंगा, बट एग्जांपल लेते हैं कि जैसे सपोज कीजिए ये सेकंड हाउस में कॉम्बिनेशन बन रहा हो और इसमें मैलेफिक एस्पेक्ट्स ना हो, तो ऐसे लोग बहुत अच्छे स्पीकर्स होते हैं और प्रीचिंग काफ़ी अच्छी कर पाते हैं। तो हमें जितने भी हाउसेस के जो सिग्निफिकेशन हैं उनको देखते हुए ही इस कॉम्बिनेशन को देखना चाहिए और आराम से स्टडी करके फिर ही कोई इंटरप्रिटेशन इसकी निकालनी चाहिए। धन्यवाद।